यह डक्र साब से डक्र साब का reaction कुछतें है ऑई कैसा है ? डक्र साब कैसा है ? एक हम भी खा कुछ रहने है ? Hello friends, welcome to our new vlog कैसे हैं आप लोग ? I hope आच्छे होंगे तो डक्र साब का फोण आ गया था तो चल है डक्र साब के अहाँ और देखते हैं किया है ? और रात की बज़ रहें आठ आज हम और डाक्टर साहब निकले हैं रात में मतवड़ा जरूरी काम की वज़ा से तो एक फेमस शाठ है जहां हम लोग निकले हैं जिस जगे पे तो आएए चलते हैं देखते हैं वहां का शाठ आते हैं का इसे लगता और फिर आगे का विव यह अगे शुद्धा टिक्किया तैयार हो रहा है और तयार होता है फिर आपको दिखाते हैं कैसे बना हुए वैसे डाक्टर साहब बतार थे काफी ज़्याधा फेमस हैं आप बहुत अच्छा लगता है खाने में काफी स्वाधिस्ट होना आते हैं तो फाइनलि हम लोग वो बताते हैं डॉकैकолотि और बतााओ कैसा इकर साथ क्या को युद्म काफिंड जयादा परेशान हो रहा है का देक रहा है ये खाने क लिए defence स bırak रात की 11 बजर है और डाक्टर साब तो इदर खाने में लगे हैं उन्हें खाने खाने की पड़ी है हम सोच रहे कम से कम निकल जाए घर और यह देखर रहे का कर रहे हैं और डाक्टर साब चलोगे वाई या बहुत तकड़े वाली नीद आ रखी है बड़ी सान हो रहा है डाक् अब आ गए हैं हम लोग अपनी क्रासिंग के पास अभी यहां से हम लोगों को कम से कम जाना पड़ेगा तो पचीश से तीस किलो मीटर जाएंगे तो भाई मिलेगा रुकने के लिए जगे हैं आज तो घर पे जाएंगे नहीं कि काफी ज्यादा नीद लग रही है डाक्टर के घर पे आज रुकते हैं रात के साड़े बारा वज रहे हैं आप देख सकते हैं कि इतना जादा सनाटा है और हम डाक्टर साब दोनों लोग निकल चुके बाई और यह ऐसी रोड है अच्छे नहीं निकलते हैं इस रोड पे बाइक लेकर लेकर रात में अब डाक्टर का मोड क्या था बता नहीं निकल बड़े बाई गूमने के लिए और गूम ने किया थोड़ा डाक्टर का काम था तो इसी वज़े से निकले थे और जा घर हैं अपने साइड अब यहां से 15 किलियो मीटर हम लोगों का घर भचा हुआ है अभी हम चौराहे पे बहुंचने वाले हैं यहां से तो किलियो मीटर हमारा चौराहा बचा हुआ है और यह है कि रात के जो है देड बज रहे हैं डाक्टर की वजह से रात में हमें निकलना तो आ चुके हैं अपने चौराहे पर पहुंचने के बाद कोई भी आएगा तो इतना है जो मार्केट है वो लमसम खुला रहता है ऑड़ आँ मिलेंगी लेकिन टेड़ सारी मार्केट उकट चुकी मिले हैं अपने रूट चर्णफ और जाना पड़ेगा तो पतंचते हैं भाई घर और इतना है कि लेट इतना जादा हो चुका है कि पता नहीं सकते और रात के दीड़ बज़ रहे वाई डीड़ सुएंगे कब और जगेंगे कब के